नमस्कार दोस्तो घरेलू शिक्षा में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम आपको दिमाग तेज करने का घरेलू उपाय बनाना बताएंगे दोस्तो चाहे पढ़ाई का छेतर हो या जौब का आज के दोर में हर कोई औरों से आगे निकलने के लिए तेज दिमाग चाहता है मगर परियावरन और अन्य कारकों के प्रभाव के कारण हमारी इसमरन सक्ती कमजोर होती है चानक क्या आदी कोई विशेश दिमाग लेकर नहीं आये थे बस उन में और साधारन मानव में इतना अंतर था कि वे अपने दिमाग को अन्य मनुस्यों से ज़्यादा इस्तिमाल करना चाहते थे इसका एक ही कारण था दिमाग को एकागर कर किसी विशेश पर लगाने की शमता आदी ये शमता हम आपको वह शमता तो नहीं दे शकते मगर आपको कुछ ऐसे तरीके बता सकते हैं जिनसे आप उस दिशा में अपनी इसमरन शक्ती को बढ़ा सके दोस्तों तो आज के इस वीडियो में हम आपको इन्हें दूर करने के लिए घरेलू उपाय बनाना बताएंगे जिनका प्रयोग करके आप इन सभी प्रॉबलम से छुटकारा पा सकते हैं तो दोस्तों चलिए देखते हैं पहला उपाय एक गिलास पानी में तीन चार बदाम को पानी में डाल दे और रात भर रखे रहने दे फिर सुबह उटकर बदाम के छिलके को निकाल ले और बारिक पेश्ट बना ले इस पेश्ट में 2 चम्मस शहद मिलाकर इस पेश्ट को एक गिलास दूद में मिलाकर पी ले बादाम दिमाग को तेज करता है रोज करते हैं तो आपका दिमाग तेज हो जाएगा दूसरा उपाय दिमाग को तेज करने के लिए 18 ग्राम अकरोट और 9 ग्राम किसमिस को रोजाना खाएं इससे आपका दिमाग बहुत तेज हो जाएगा और गर्मी के दिनों में आप इस उपाय को कम कर दे क्योंकि ये गर्मी करता है इसलिए गर्मी के दिनों में इसका सेवन कम ही करना चाहिए तीसरा उपाय चार से छे काली मिर्च लीजिए और उसमें 20-25 ग्राम मक्षन और मिश्री मिला ले और फिर खाएं से आपके दिमाग की कमजोरी दूर हो जाती है चौथा उपाय आपके दिमाग की कमजोरी को दूर करने के लिए घी सबसे अच्छा है गाय के दूद से निकले हुए घी को ले और उससे आपको दिमाग की मालिश करे इससे आपका दिमाग तेज हो जाएगा घी की मालिश नियमित रूप से करने से भी दिमाग तेज हो जाता है पाँचवा उपाए आवले का मुरब्बा आवला जो की विटामिन C का स्त्रोथ होता है का मुरब्बा बना कर रोज शुबह खाली पेट खाने से दिल और दिमाग दोनों ही को ताकत मिलती है छटवा उपाए दही में एमिनो एसिड होता है जो चिंता को दूर करने में सहायक होता है और दिमाग को शांद करता है उपने बच्चों को किसी भी प्रकार की चिंता से दूर रखने के लिए उन्हें रोजाना खाने में दही भी खिलाएं साथवा उपाई एक गिलास दूद में तीन चम्मस सहद मिला कर पिलाने से बच्चों का दिमाग तेज होने लगता है और बच्चे हर काम के लिए एक्टिव भी रहते हैं आठवा उपाई रोज सेप का सेवन करना भी इसमरन शक्ति के लिए बहुत फायदेमन है नवा उपाई एक गाजर और गोभी पत्ता के पात दस पत्ते काट ले इस पर हरा धनिया काट कर डाल दे फिर उसमें सेंधा नमक, काली मिर्च का पावडर और नीवू का रस मिला कर खुब चबा चबा कर खाने से दिमाग तेज होता तो दोस्तों उमीद करते हैं इस वीडियो से आपको कुछ अच्छी जानकारी जरूर मिली होगी अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो वीडियो के नीचे कमेंट करना ना भूलें और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल घरेलू शिक्षा को सब्सक्राइब करें धन्यवाद भाइ